नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल में। दोस्तों आज हम पढ़ने जाने वाले हैं, बहुत ही मज़े से इंटरेस्टिंग तरीके से पढ़ने जाने वाले हैं नंबर सिस्टम। बिल्कुल दैनिक जीवन का उपयोग करेंगे, किस तरीके से नंबर सिस्टम का आविष्कार हुआ, क्या है नंबर सिस्टम, हम हर एक चीज़ को जानेंगे बिल्कुल बेसिक से लेके एडवांस लेवल तक। ये कोर्स हम स्पेशली टारगेट कर रहे हैं एमपी पुलिस कांस्टेबल और एमपी पटवारी के लिए। और वैसे ये कोर्स सबके लिए है क्योंकि इसमें maths हम बहुत मस्त तरीके से पढ़ाने वाले हैं, लेकिन हम क्वेश्चन उतने ही कराएंगे कि हमारा ये पंद्रह दिन में हम कंप्लीट कोर्स कर सकें। तो दोस्तों बहुत मज़ा आएगा आपको, बहुत ही मस्त तरीके से हम आपको पढ़ाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं, नंबर सिस्टम होता क्या है। तो दोस्तों क्या हुआ उस ज़माने में, उस ज़माने का मतलब है इतिहास में, जब इंसान ने गिनना शुरू किया या जब संख्याओं का आविष्कार हुआ। पहले जब बंदर से इंसान बना था ना दोस्तों, आदि मानव से जब मानव बनाए थे हम, तो क्या हुआ, हमें पत गिनने की आवश्यकता हुई कि भाई हमारे पास कितनी बकरियां हैं, हमारे पास कितनी गायें हैं, कितनी भेड़ हैं। तो पहले क्या होता था दोस्तों, इमेजिन कीजिए कि आज से बीस तीस लाख हज़ार साल पहले इंसान गिन भी नहीं सकता था, उसे पता भी नहीं होती थी ये चीज़ है क्या और कितनी है। इंसान के पास दिमाग बिल्कुल नहीं होती थी, दिमाग तो होता था, बुद्धि नहीं होती थी, मतलब उसका वो इस्तेमाल करना नहीं जानता था। तो ऐसे ही ऐसे फिर क्या हुआ, इंसान धीरे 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 आग का आविष्कार किया, फिर धीरे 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 दिमाग बढ़ा इंसान का, तो उसने गिनना शुरू कर दिया। तो ऐसे पूरी संख्याओं का आविष्कार हुआ। अब आविष्कार हुआ तो जीरो की कमी रही, तो आर्यभट्ट जी ने जन्म लिया और हमारे भारत का नाम रोशन किया और जीरो का आविष्कार किया। तो हम जानेंगे कि नंबर सिस्टम होता क्या है। तो सबसे पहले हम जानें कि नंबर क्या होते हैं। तो हमने कहा नंबर होते हैं हमारे नंबर, जैसे कि यहाँ पे लिखा है नंबर। तो संख्याएं, संख्याएं क्या होती हैं? हमने कहा जीरो, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, ये दस संख्याएं हैं होती हैं हमारी, एक से लेकर नौ तक ये और एक जे, टोटल हमारी दस संख्याएं होती हैं दोस्तों। इन दस संख्याओं से ही बन के नंबर सिस्टम बना है। कोई भी दुनिया की संख्या, कोई भी दुनिया का नंबर इन दस संख्याओं के बिना नहीं बन सकता, ठीक है। तो क्योंकि दुनिया में ये दस संख्याएं ही हैं, अभी इमेजिन कीजिए इनका ही मान है और लिखोगे तो उनको यही लिखाएंगे पूरा वर्ल्ड, पूरे कंप्यूटर। हालांकि कंप्यूटर में थोड़ी अलग लैंग्वेज यूज होती है, बाइनरी लैंग्वेज, लेकिन कहना मैं ये चाहता हूँ कि संख्याएँ, मूल जो संख्याएँ हैं वो हमारी ये दस हैं। तो दोस्तों क्या हुआ, हमने संख्याओं की खोज कर ली तो हमें पता चला कि हर संख्या की अलग-अलग विशेषता है। एक की अपनी विशेषता है, दो की अपनी विशेषता है, पाँच की अपनी विशेषता है। तो ऐसे हर अंक की अपनी अपनी विशेषता थी। तो उसके लिए हमने क्या किया, इनको एक सिस्टम में जमाया, एक पद्धति में जमाया कि ये संख्या की ये विशेषता है, इस संख्या की ये विशेषता है। तो ऐसे ये जो पूरा सिस्टम बन गया ना, और जो संख्याओं का बना, तो हम उस पूरे सिस्टम को कहने लगे नंबर सिस्टम। ठीक है, अब नंबर सिस्टम कहने लगे और हमें नंबर पता था कि इतने हैं, तो उन नंबर की विशेषता थी, उस विशेषताओं को हमने बांट दिया कि संख्याओं के प्रकार नाम से। तो संख्याओं के प्रकार जानेंगे हम सबसे पहले, तो उनमें हमें क्या पता चलेगा, संख्याओं की विशेषताएं। तो हमने कहा संख्याओं के प्रकार, तो हमने कहा टाइप्स ऑफ नंबर या संख्या के प्रकार, संख्याओं, संख्याओं के प्रकार। ठीक है, संख्याओं के प्रकार इंग्लिश में बोले तो टाइप्स ऑफ नंबर। ठीक है, टाइप्स ऑफ नंबर। ठीक है, तो अब भाई संख्याओं के प्रकार क्या होते हैं जान लेते हैं हम, बहुत मस्त तरीके से जानेंगे, बिल्कुल दिल गदगद हो जाएगा, आपको समझ में आएगा। तो सबसे पहले होती हैं प्राकृतिक संख्याएं। इसके पीछे भी अपनी एक कहानी है कि ये प्राकृतिक संख्याएं ही क्यों होती हैं, क्या होती हैं प्राकृतिक, प्राकृतिक संख्याएं। इंग्लिश में बोले तो नेचुरल नंबर। ठीक है, बेसिक से पढ़ा रहे हैं, बिल्कुल एकदम लेट के पढ़ा रहे हैं आपके लिए, बिल्कुल नीचे लेट के पढ़ा रहे हैं हम, तब भी समझ में नहीं आ रहा तो बहुत दुख की बात है। तो प्राकृतिक संख्याएं क्या होती हैं, जैसे कि बोर्ड पर लिखा है, अब मैं थोड़ा एक्सप्लेन कर दूं। दोस्तों जब हमने गिनना स्टार्ट किया तो क्या हुआ, जब हमने गिनना स्टार्ट किया तो हम एक दो तीन चार पाँच छः ऐसे गिनते थे। हम अगर किसी के पास दस बकरी होती थी तो हम कहते थे दस बकरी हैं, पंद्रह बकरी हैं। हम कभी ऐसा नहीं कहते थे कि माइनस दो बकरी हैं। माइनस दो का मतलब है बकरी है ही नहीं है, ऋणात्मक बकरी है, और बकरी ऋणात्मक हो ही नहीं सकती। समझ रहे, कोई चीज़ ऋणात्मक, जैसे आप हो, एक हो, आप माइनस एक तो नहीं हो। तो कहना ये चाहते हैं कि जो गिनने के लिए यूज होती हैं, जो हम दैनिक जीवन में, दैनिक जीवन में जो हम प्रकृति में गिनने के लिए इस्तेमाल करते हैं, काउंटिंग करने के लिए इस्तेमाल करते हैं, उनको हम क्या कहने लगे? प्राकृतिक संख्या, क्योंकि ये हमने प्रकृति से सीखी है। जो एक, दो, तीन, चार, इन्हें हम क्या कहने लगे? प्राकृतिक संख्या। एक, दो, तीन, चार, सौ, दो सौ, पाँच सौ, एक हज़ार, दस हज़ार, मतलब जहाँ तक हम गिन सकते हैं। तो इन संख्याओं को हम क्या कहते हैं? प्राकृतिक संख्याएं। ठीक है, तो देखिए मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, प्राकृतिक संख्याएं क्या होती हैं? एक, ये माइनस मत समझ लेना, दो, तीन, चार, पाँच, छः, और जहाँ तक हमें गिनना है तो जे एन। ठीक है, एन का मतलब है जहाँ तक आपका मन चाहे वहाँ तक आप गिन सकते हैं। ठीक है, तो अब हो गई ये प्राकृतिक संख्याओं की बात। तो हमने कहा अभी कुछ चीज़ की कमी रह गई, और वो कमी क्या थी कि प्राकृतिक संख्याएं तो हमने बना ली, पता कर ली, लेकिन उनमें जी जब तक जब प्राकृतिक संख्याओं की खोज हुई थी दोस्तों, जब जीरो का जन्म नहीं हुआ था, जीरो बाद में आया सब संख्याओं के बाद, तो फिर हमने कहा इस जीरो को कहाँ रखा जाए, इस जीरो की भी भाई व्यवस्था करो, ये अपने आप में एक वजनदार इंसान है। तो हमने कहा जीरो की व्यवस्था कर दी जाए, तो हमने कहा जीरो को इन्हीं में मिला दो और इनका एक, एक और घर बना दो। तो हमने क्या किया, हमने कहा भाई अगर जीरो भी आ गया तो इनकी जो फैमिली थी, जीरो मतलब समझ रहा है, ये सब हैं फैमिली मेम्बर, जीरो है इनका बच्चा, इनके घर में नया नया आया हुआ बच्चे ने जन्म लिया है जो कि अभी जीरो उम्र का है, मतलब जीरो है। तो जीरो इनके में आ गया तो इनका जो घर था ना, पूर्ण परिवार बन गया, पूर्ण फैमिली बन गई। तो इन्हें हम क्या कहने लगे, पूर्ण संख्या है। तो जब जीरो इनमें मिल जाए, जब जीरो इनमें मिल जाए तो इन्हें हम क्या कहेंगे, पूर्ण संख्या। क्या कहेंगे दोस्तों, होल नंबर, इंग्लिश में बोले तो होल नंबर। जब अगर जीरो इनमें मिल जाए तो बाकी सब संख्याएं सेम रहेंगी, बस जो जीरो छूटा था उसने अब जन्म ले लिया, तो जीरो भी आ जाए और एक, दो, तीन, चार, पाँच, जितनी फिर हैं वो पूरी। तो कहने का मतलब है प्राकृतिक संख्याएं और जीरो मिलके क्या बनाती हैं, पूर्ण संख्याएं, होल नंबर बनाती हैं, बिल्कुल होल बन जाता है, पूरा परिवार बन जाता है उनका। ठीक है, तो अब भी कोई चीज़ की कमी रह गई। उन्होंने कहा संख्याएं तो पूरी कवर हो गई, लेकिन इनमें किसी इंसान की विशेषता कुछ है, किसी इंसान की विशेषता गुणा करने की अच्छी है, किसी इंसान की विशेषता भाग करने की अच्छी है। तो हमने कहा अभी इन्हें विशेषताओं के आधार पर और बांट दो कि ये संख्या का नाम ये रहेगा, ये संख्या का नाम ये रहेगा, ये संख्या का नाम ये रहेगा। तो हमने कहा उसमें भी हमें कोई परेशानी नहीं है, बांटने का काम है तो कर देंगे। तो इनके बाद दोस्तों क्या हुआ, अभी बात की कमी इस चीज़ की रही कि पहले क्या होता था, अगर हम कोई चीज़ देते थे ना तो अदला बदला करते थे चीज़ों का, तो ऋणात्मक संख्याओं की हमें ज़रूरत ही नहीं पड़ती थी। अगर आपने दो बकरी दी तो आपने दो गाय ले ली, अगर दो घोड़े दिए तो दो गधे ले लिए, तो उसमें हमें माइनस की ज़रूरत ही नहीं थी, चीज़ों का अदला बदली होती थी। ठीक है, समझ रहे हैं दोस्तों? ना पैसा चलता था उस टाइम, ना कोई चीज़ चलती थी, बस तू मेरी चीज़ ले जा, मुझे ज़रूरत है, तू तेरी चीज़ दे, दे जा। तो फिर उन्होंने कहा कि फिर वहाँ से क्या हुआ दोस्तों, किसी ने कहा कि मुझे घाटा लग रहा है, तो वहाँ से फिर हमारी ये ऋणात्मक संख्याओं का आविष्कार हुआ कि भाई नहीं, ऋणात्मक संख्याएँ भी होती हैं। मतलब अगर तू, मैंने तुझे कोई चीज़ दी है तो मेरी चीज़, मेरी चीज़ों में से कमी हुई है। तो उन्होंने कहा कि भाई तुम ऋणात्मक संख्याएँ कहाँ से खोजोगे? तो उन्होंने कहा हम मेहनत नहीं करेंगे क्योंकि हम आलसी इंसान हैं। तो हमने कहा जो संख्याएँ हमने खोज दी उन सब में माइनस लगा दो तो वो ऋणात्मक संख्याएँ बन जाएंगी। तो क्या हुआ, तो ऐसे करके जो बन गए वो पूर्ण संख्याएं तो थी, अब क्या हो गए, पूर्णांक हो गए। पूर्णांक मतलब सब कुछ, तो अब क्या बन गए, पूर्णांक बन गए। तो पूर्णांक आ गए, ठीक है। पूर्णांक, पूर्णांक को हम क्या बोलते हैं दोस्तों, इंटीजर, इंटीजर्स, ठीक है। और पूर्णांक क्या होते हैं, पूर्णांक क्या होते हैं, देखिए पूर्णांक में दोस्तों माइनस प्लस जीरो सब संख्याएं, ये पूरी संख्याएं तो होती ही होती हैं, जीरो, एक, दो, तीन, चार, पाँच, ये पूरी संख्याएं तो रहेंगी रहेंगी, इनकी माइनस भी आ जाएंगी। देखिए जीरो भी रहेगा, माइनस एक, तो हमें क्योंकि हम आलसी थे तो हमने ये करा नहीं, इसलिए इनमें माइनस लगा दिया, माइनस तीन, माइनस चार। तो जहाँ ते जितनी भी माइनस की संख्याएं होती हैं, जितनी भी प्लस की संख्याएं होती हैं और जीरो, ये सब क्या होती हैं, पूर्णांक होते हैं, ये सब इंटीजर होते हैं, पूर्णांक होते हैं दोस्तों, पूर्णांक। तो दोस्तों मिल मतलब बिल्कुल अपनी आंखों में इसको छाप लीजिए, संख्याएं आपको आना ही चाहिए कि कौन सी संख्या क्या होती है, और मैं बिल्कुल छपवा के ही छोड़ूंगा। तो हमने जाना प्राकृतिक संख्या क्या होती है, पूर्ण संख्या क्या होती है, पूर्णांक क्या होते हैं। अब हम जानेंगे क्या संख्याओं के प्रकार और जानेंगे अभी हम। अब हम जानेंगे, यहाँ पे जगह है, हाँ है, एक और समझ सकते हो अभी। अब हम यहाँ पे जान रहे हैं क्या दोस्तों, अगला प्रकार। तो अभी भी हमारे पास कुछ कमी रही तो हमने कहा ठीक है और संख्याओं का नाम दे दिया। तो हमने अब परिमेय संख्या, परिमेय संख्याओं को नाम दे दिया। अभी परिमेय मत पढ़ो, लास्ट में पढ़ेंगे परिमेय। अभी भाज्य संख्या है, भाज्य संख्या है, ठीक है। मैं आसान आसान पहले बता देता हूँ। भाज्य संख्या, भाज्य संख्याओं को हम क्या बोलते हैं, कंपोजिट नंबर, कंपोजिट भाज्य संख्याएं। तो भाज्य संख्याएं क्या होती हैं, इनकी भी अपनी एक कहानी है। भाज्य संख्याएं जो टूट जाए, जिसका मन जिसका दिल, वो भाज्य हो जाता है। तो दो से जो संख्या विभाजित हो जाए उसे हम क्या कहने लगते हैं, भाज्य संख्या कहने लगते हैं। भाज्य संख्या तो सॉरी दोस्तों, तो जो संख्या स्वयं और स्वयं के अलावा किसी भी संख्या से भाज्य हो जाए या कट जाए उसे हम क्या कहते हैं, भाज्य संख्या कहते हैं। भाज्य संख्या मतलब समझ रहे हैं दोस्तों, जो स्वयं तो टूटता ही टूटता है और दूसरे की वजह से भी टूट जाए वो क्या, वो भाज्य कहलाए। तो भाज्य संख्याएं क्या होती हैं, जो स्वयं और एक के अतिरिक्त किसी भी संख्या से विभक्त हो जाएं वो कौन सी संख्याएं हैं, वो भाज्य संख्याएं हैं, वो भाज्य संख्याएं हैं। बोलो जय माता दी। तो भाज्य संख्याएं, तो भाज्य संख्याएं वो संख्याएं होती हैं जो दो से, जो स्वयं, यहाँ पे लिख दे रहा हूँ, भाज्य संख्याएं क्या होती हैं, जो स्वयं, जो स्वयं, नहीं समझ में आ रहा हो तो मैं बोल रहा हूँ वो देख लें, वो सुन लो, ठीक है, जरूरी नहीं हर चीज़ समझ में आए, <laughs> मतलब देखे, जो स्वयं, स्वयं के, स्वयं और एक के अतिरिक्त, स्वयं और एक के अतिरिक्त किसी भी संख्या से विभक्त हो जाएं। अतिरिक्त का मतलब समझ रहे हैं दोस्तों, स्वयं से भी, एक से भी और एक के अतिरिक्त भी किसी भी संख्या से विभक्त हो जाए, वो कौन सी संख्याएं होती हैं, भाज्य संख्याएं होती हैं। यहाँ पे देखिए मैं लिखना चाहता हूँ, जैसे कि नौ है, नौ, नौ क्या है दोस्तों, एक से भी कटता है, नौ से भी कटता है और तीन से भी कटता है, तो ये कौन सी संख्या है, ये हमारी भाज्य संख्या है, ठीक है। अब बात आई चार की, तो चार कौन सी संख्या है, चार भाज्य संख्या है, क्योंकि हमने क्या लिखा है, जो स्वयं, मतलब स्वयं चार चार से भी कटता है, एक, एक से तो दुनिया की हर संख्या कटती है, अतिरिक्त किसी और संख्या से विभाजित हो जाए, हमने कहा दो से विभाजित हो रहा है, तो चार भी क्या है, एक भाज्य संख्या है। हमने कहा कि पाँच बताओ, तो पाँच एक भाज्य संख्या नहीं है, क्योंकि पाँच स्वयं सिर्फ पाँच से कट सकता है और एक से, इसके अलावा किसी भी संख्या से पाँच में भाग नहीं जाता, तो पाँच हमारी भाज्य संख्या नहीं है, तो पाँच नहीं है भैया। तो हमने कहा छः, हमने कहा छः है, तीन दूनी छः, दो तीन छः, छः एकम छः, एक छः छः, ठीक है। तो हमने कहा अगली, हमने कहा बारह है, पंद्रह है, नौ हो गया, आठ है, ऐसे ऐसे जितनी संख्याओं में खुद खुद के अलावा किसी और से भी दुख पहुंच जाए तो वो भाज्य संख्याएं कहलाती हैं। किस खुद के अलावा किसी और संख्या से भी विभाजित हो जाएं तो वो भाज्य संख्याएं कहलाती हैं। ठीक है, रट गया होगा बिल्कुल, मुझे भरोसा है आप पे। तो चलिए अब हम और संख्या लेते हैं, अभाज्य संख्याएं क्या होती हैं। तो हम उसके लिए हमें थोड़ा मिटाना पड़ेगा, तो हम यहाँ से मिटाना स्टार्ट करते हैं ऊपर से। ठीक है, इस वीडियो में हम सिर्फ संख्याओं को रटने की कोशिश करेंगे, समझने की कोशिश करेंगे। अभाज्य संख्याएं, अभाज्य संख्याएं, इनकी भी अपनी एक कहानी है। इनका तो भाई परीक्षण भी करना पड़ता है कि संख्याएं अभाज्य है कि नहीं है। ये साले अपना दिमाग खराब करते हैं। अभाज्य संख्याएं बोले तो प्राइम नंबर, बहुत से बच्चों ने नाम सुना होगा प्राइम नंबर। प्राइम नंबर अपने आप में एक जान खा लेता है बच्चों की। संख्या जाती है, बोलते हैं कि ये चेक करो कि यह अभाज्य संख्या है कि नहीं है, प्राइम नंबर है कि नहीं है, बेचारा बच्चा कंफ्यूज और बस। लेकिन हम इसको इतना आसान बना देंगे कि आप भी देखते रह जाएंगे। ठीक है, तो कल के जो वीडियो में हम क्या पढ़ेंगे, जांच करना, प्राइम नंबर की जांच करना, टेस्ट ऑफ प्राइम नंबर, दी गई संख्या अभाज्य संख्या है कि नहीं है, कल के वीडियो में हम ये देखेंगे। ठीक है, या फिर हम आज के वीडियो में कल का वीडियो मर्ज करके डाल देंगे। ठीक है, तो अभाज्य संख्या है, अभाज्य संख्या है। हमने कहा जो जिसमें स्वयं और एक के अतिरिक्त किसी और संख्या से भाग चला जाए वो तो हो जाती हैं भाज्य। तो हमने कहा ऐसी संख्याएं, ऐसी संख्याएं लिख देता हूं मैं इस पेन से, जो क्या होती हैं अभाज्य संख्याएं, वह संख्याएं, वह संख्याएं जो एक और स्वयं के, ये भी मिटा देते हैं हम, इतना तो आप समझदार हैं, अतिरिक्त किसी भी संख्या से विभाजित न हो अभाज्य संख्याएं कहलाती हैं। ठीक है, तो इस लाइन को मैं मिटा रहा हूं प्राकृतिक संख्याओं को। ठीक है, बेचारी प्राकृतिक संख्याओं का गई बेचारी प्राकृतिक संख्या। तो देखो भाई ये क्या होती हैं, एग्जाम्पल से भी समझ लेते हैं। तो प्राकृतिक संख्या, देखिए प्राकृतिक, सॉरी, अभाज्य संख्या। देखिए अभाज्य संख्याएं हमने लिखा है वह संख्याएं जो एक और स्वयं के अतिरिक्त किसी भी संख्या से विभाजित न हो, ना हो, वो कौन सी संख्याएं हैं? अभाज्य संख्या। जैसे कि मैंने लिखा सात, सात क्या है? सात एक अभाज्य संख्या है क्योंकि किसी भी संख्या से नहीं कटता। मैंने कहा नौ, नौ एक अभाज्य संख्या नहीं है, मैं यही तो देख रहा था, नौ एक अभाज्य संख्या नहीं है क्योंकि नौ तीन से कट जाता है, इसलिए नौ हमारा अभाज्य संख्या नहीं है। ठीक है, अब कौन सी संख्या अभाज्य संख्या? हमने कहा दो अभाज्य संख्या है, हमने कहा दो सबसे छोटी अभाज्य संख्या कौन सी है? दो है। जो क्वेश्चन भी बनता है कि सबसे छोटी अभाज्य संख्या कौन सी है, एमपी पुलिस वाले सुन लो, सबसे छोटी अभाज्य संख्या दो है, ये क्वेश्चन आ सकता है। ठीक है, तो सबसे छोटी अभाज्य संख्या कौन सी है? दो, जो सम भी है और अभाज्य भी है। ठीक है, फिर अब अगली, अगली मान लो तेरह है, तेरह भी क्या है? अभाज्य संख्या, क्योंकि ये तेर किसी भी संख्या से नहीं कटता तेरह। ठीक है, हमने कहा सत्रह भी एक अभाज्य संख्या है, हमने कहा आठ, हमने कहा आठ अभाज्य संख्या नहीं है क्योंकि आठ में चार का भी भाग चला जाता है, आठ में दो का भी भाग चला जाता है, मतलब आठ कट जाता है, इसलिए आठ अभाज्य संख्या नहीं है। फिर हमने कहा नेक्स्ट कौन सी है? मैंने कहा पाँच अभाज्य संख्या है। ठीक है, और बताओ अभी मन नहीं माना तो हमने कहा और ब-, और जान लो अभी तुम्हारा मन नहीं माना तो उन्नीस भी एक अभाज्य संख्या है। अभी भी मन नहीं मान रहा तो और देख लो, उन्नीस के बाद उनतीस भी अभाज्य संख्या है। ठीक है, तेईस भी एक अभाज्य संख्या है। तो ये कौन सी संख्याएं हैं? अभाज्य संख्या है। तो इनका तो हम बहुत प्यारे तरीके से टेस्ट सीखेंगे कि जैसे उन्होंने दे दिया कि वन सेवेंटी थ्री अभाज्य संख्या है कि नहीं है, तो ये हमें पता करना होता है कि अभाज्य संख्या है कि नहीं है, जो कि हम ज़रूर करेंगे और बहुत ही मस्त तरीके से करेंगे। अभी हम संख्याओं के प्रकार पढ़ लें पहले, इसके बाद करेंगे, है कि नहीं? सही कह रहा हूँ ना? हाँ तो चलो, तो अब हो गई हमारी ये संख्या। अब इनको मिटा देता हूँ मैं, बची हुई संख्याओं को भी ख़त्म कर लें हम जल्दी जल्दी फटाफट, तो हमारे संख्याओं के प्रकार ख़त्म, संख्याओं के प्रकार ख़त्म। तो अब बात आई क्या, अब बात आई अभी और संख्याएं बची हैं हमारी, हमें पता नहीं है कितने नंबर पे हैं, इसलिए हम स्टार बना देते हैं। हमारी अब कौन सी संख्याएं होती हैं? हमारी अब पर, परिमेय हो गई, परिमेय संख्या, परिमेय संख्या, परिमेय संख्याओं को हम इंग्लिश में बोलते हैं रेशनल नंबर, रेशनल नंबर्स। ठीक है, रेशनल नंबर, परिमेय संख्या, परिमेय, परिणय, परिमेय, परिमेय संख्याएं क्या होती हैं दोस्तों? जो संख्याएं P बाय क्यू के फॉर्म में होती हैं वो परिमेय संख्याएं होती हैं। यस या नो? जो संख्याएं P बाय क्यू के फॉर्म में होती हैं वो परिमेय संख्याएं होती हैं। सुनने में तो कठिन लग रहा होगा लेकिन उतना कठिन है नहीं है, देखना कितना आसान। मैंने कहा परिमेय संख्याएं क्या होती हैं? जो P बाय क्यू के फॉर्म में होती हैं, जो P और बाय क्यू के फॉर्म में होती हैं। जहाँ पे Q जो है ना दोस्तों, Q का मान हम जीरो नहीं रख सकते बस, और कुछ भी रख दो, Q का मान क्या नहीं रख सकते, जीरो नहीं रख सकते, और Q यहाँ पे पूर्णांक रख सकते हैं। तो मैंने कहा एग्जाम्पल से आपको समझ में आएगी ये बात, ऐसे आपको आ नहीं सकती, ठीक है। तो मैंने कहा एग्जाम्पल से, उदाहरण से समझते हैं इसे। तो मैंने कहा बताओ P की एक बटे दो एक परिमेय संख्या है कि नहीं, तो आपने कहा है, क्योंकि P और Q यहाँ पे क्या है, यहाँ पे मैं लिख भी दे रहा हूँ P Q क्या है, यहाँ पे Q को स्पेशली Q को, Q क्या है यहाँ पे Q integer है, तो इंटीजर रख सकते हैं। तो हमने कहा P की जगह पे ए, ए रख एक रख दिया, Q की जगह पे दो रख दिए, ये क्या बन गई परिमेय संख्या। जैसे कि तीन बटे दो ये भी एक परिमेय संख्या है, पाँच बटे दो ये भी एक परिमेय संख्या है, ठीक है। अब बात आई पाँच, क्या पाँच एक परिमेय संख्या है? पाँच एक परिमेय संख्या है क्या? आप कहोगे कैसे परिमेय संख्या है, पागल बनाते रहते हो। जो P बाई क्यू के फॉर्म में होती है वो संख्या परिमेय संख्या होती है। यहाँ पे तो एक ही अक्षर है, अपॉन में तो कुछ ही नहीं है, ये परिमेय संख्या कैसे हुई? मैंने कहा देखो बेटा ये परिमेय संख्या हुई किस, क्योंकि किसी भी संख्या के नीचे कुछ नहीं होता तो उसके नीचे एक हमेशा होता है, अगर कोई नहीं तो एक ज़रूर होता है और वो एक ही सब कुछ होता है। तो वो उस एक ने इसको क्या बना दिया, इसका फॉर्म बन गया पी बाई क्यू, पी की जगह पे पाँच, क्यू की जगह पे वन, तो ये पाँच क्या बन गई, परिमेय संख्या बन गई। अगली बात, अगली बात आई हमारी कोई सी भी संख्या, जैसे, जैसे कि कुछ भी ले लो, दो, क्या दो एक परिमेय संख्या है? हाँ, उसके नीचे कुछ नहीं है तो एक है। तो कोई भी संख्या जो पी बाई क्यू के फॉर्म में होती है वो कौन सी संख्याएं होती हैं, परिमेय संख्याएं होती हैं। पी क्यू से लोग घबरा जाते हैं कि जी पी क्यू का क्या चक्कर है भाई, ये क्या बला है। हम कहेंगे कुछ बला नहीं है, ये भला भला है। कैसा भला भला है कि पी क्यू का मतलब है पी की जगह पे कोई भी संख्या रखो, क्यू की जगह पे कोई भी संख्या रखो, वो जो संख्या बन जाए उसे तुम परिमेय संख्या कह दो। तो इसलिए हमने P की जगह पे एक रखा, Q की जगह पे दो रखा, जो संख्या बन गई उसे हमने परिमेय संख्या कह दिया। क्यू पी की जगह पे पाँच रखा, क्यू की जगह पे एक रखा, एक रखने की ज़रूरत नहीं है, तो कौन सी संख्या बन गई, परिमेय संख्या बन गई। तो ऐसी संख्या को हम परिमेय संख्या कहते हैं। अब दोस्तों एक संख्या और बची है, उसे और पढ़ लेते हैं हम जल्दी जल्दी, फिर हम आगे बढ़ेंगे। बहुत सारी संख्याएं बची हैं वैसे तो, लेकिन हम जल्दी जल्दी कवर करेंगे, कुछ हम ज़्यादा ही रोमांटिक हो रहे हैं, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं फटाफट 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 फटाफट। अब बात आई अपरिमेय संख्या।
परिमेय हो गई, अपरिमेय संख्या। इंग्लिश वाले से कह लेना भाई इरेशनल नंबर, इरेशनल नंबर, ठीक है, इरेशनल नंबर। थोड़ा टेढ़ा दिख सकता है क्योंकि हम टेढ़ा ही लिखते हैं, ठीक है। तो इरेशनल नंबर, अपरिमेय संख्या। तो अपरिमेय संख्याएं क्या होती हैं? अपरिमेय संख्याएं क्या होती हैं दोस्तों? अपरिमेय संख्याएं मेरे प्यारे दोस्तों, अपरिमेय संख्याएं क्या होती हैं? जो संख्याएं परिमेय ना हो वो कौन सी संख्याएं होती हैं? वो अपरिमेय संख्याएं होती हैं। जो संख्याएं परिमेय ना हो वो कौन सी संख्या होती हैं? अपरिमेय संख्या होती हैं। जैसे p बाय क्यू के फॉर्म में जो संख्या नहीं होती, इसका मतलब है नहीं होती, वो कौन सी संख्याएं होती हैं? अपरिमेय संख्याएं होती हैं। जो p बाय क्यू के रूप में नहीं होती, नहीं होती, वो कौन सी संख्याएं होती हैं? वो हमारी परिमेय अपरिमेय संख्याएं होती हैं। जैसे कि मैं आपसे कहना चाहूँ, जैसे कि मैंने कहा ठीक है under root two, under root two एक अपरिमेय संख्या है, परिमेय संख्या नहीं। आपने कहा इसके नीचे वन हैगा, आपने बोला था पी अपॉन क्यू के फॉर्म में रख दो तो अब परिमेय बन जाती हैं। पी की जगह पर हमने ये रख दिया, क्यू की जगह पर। मैंने दोस्तों ये भी बोला था कि पी की जगह पे आप क्या रख सकते हो, इंटीजर रख सकते हो। क्या रख सकते हो? सिर्फ इंटीजर। इंटीजर बोले तो पूर्णांक रख सकते हो, सिर्फ क्या रख सकते हो? पूर्णांक। हर कुछ नहीं रख सकते अपने मन से उठा के, क्या रख सकते हो? पूर्णांक। पूर्णांक बोले तो माइनस वाली संख्याओं से लेके जीरो प्लस वाली संख्याओं तक कोई भी संख्या रख सकते हो, माइनस प्लस की कोई भी संख्या। यहाँ पे, यहाँ पे आप जीरो को छोड़कर, जीरो को छोड़कर कोई भी संख्या रख सकते हो, ठीक है। तो आपने कहा भाई तो यहाँ पे देखो आपने तो अंडर रूट में रख दिया, हमने तो बोला था माइनस रख दो, ये रख दो, आपने तो अंडर रूट रख दिया। तो इसलिए ये जो अंडर रूट टू है ना, ये जो अंडर रूट टू है ना, ये पी वाई क्यू के फॉर्म में नहीं है, इसलिए हम इसे क्या कहने लगे, अपरिमेय संख्या कहने लगे। अब बात आई किसकी, अंडर रूट फाइव की। अंडर रूट फाइव भी क्या है, एक अपरिमेय संख्या है। हमने कहा चलो नेक्स्ट बात आई हमारी किसकी, और एग्जाम्पल ले लेते हैं, और मस्त मस्त एग्जाम्पल लेते हैं। हमने कहा पाई, पाई भी क्या है, एक अपरिमेय संख्या, क्योंकि पाई का मान कितना ही निकालो भाई कभी ख़त्म ही नहीं होता। इसने तो नाक में दम कर रखी है। जिस तरीके से आप उसको इंतज़ार करना ख़त्म नहीं करते, उसी तरीके से ये पाई का मान भी साला आज तक ख़त्म ही नहीं हुआ। सुपर कंप्यूटर भी हार मान गए, लेकिन पाई का एग्जैक्ट मान नहीं निकाल पाए बाबा, पाई का एग्जैक्ट मान नहीं निकाल पाए। पाई का मान हमें पता नहीं है, बाईस बटे सात होता है, वो सिर्फ एक लगभग लगभग मान है, ठीक है। तो कोई भी संख्या जो अंडर रूट में हो, जो ऐसी नहीं, अब आप ये नहीं कह सकते जो अंडर रूट चार है वो भी एक अपरिमेय संख्या है, क्योंकि अंडर रूट में तो है। तो मैं कहूँगा मेरे प्यारों, अंडर रूट जो चार है वो बाहर आएगा, वो किस में आ जाएगा, दो में। अंडर रूट चार का मतलब होता है दो, तो दो तो क्या बन गया, दो के नीचे एक, दो तो क्या बन गया, दो तो एक परिमेय संख्या बन गया ना। तो इसलिए जो अपूर्ण वर्ग हो, मतलब जिनका अनपरफेक्ट रूट हो इनका, मतलब जो वर्ग से अंडर रूट से बाहर ना आ पाए, वैसे वाले रूट की बात कर रहा हूँ। जैसे आप अंडर रूट सेवन ले लो, ये भी क्या है आपकी एक अपरिमेय संख्या है। तो इस तरीके की संख्या, दुनिया की कोई भी संख्या जो परिमेय नहीं है, जो पी वाई क्यू के फॉर्म में नहीं है, वो कौन सी संख्या है, अपरिमेय। और इसके अलावा जो भी संख्याएं हैं वो कौन सी हैं, परिमेय। तो हमें पता चला, हम इन चीज़ से दो चीज़ सीखे। पहली बात तो मैं यहाँ पे देखिए आपको एक मस्त चीज़ बताऊंगा अभी। दुनिया की कोई भी संख्या हो दोस्तों, वो कौन सी संख्या है, वास्तविक संख्या है। तो देखिए दोस्तों, अब बात आई वास्तविक संख्या की, जो कि लास्ट बात है। आपने इतना लिख लिया होगा तो आपको मज़ा आ जाएगा, क्योंकि अब जो लाइन है वो आपने नहीं लिखा होगा तो आपको समझ में नहीं आएगी। वास्तविक संख्या, वास्तविक संख्या, वास्तविक संख्या को हम कहते हैं रियल नंबर, रियल नंबर। तो वास्तविक संख्याएं क्या होती हैं? वास्तविक संख्याएं दोस्तों परिमेय, प प परिमेय, परिमेय बोले तो रैशनल, और अपरिमेय, अपरिमेय बोले तो इरेशनल। परिमेय और अपरिमेय संख्याओं से मिलकर जो संख्याएं बनती हैं वो कौन सी संख्याएं होती हैं, वास्तविक संख्याएं होती हैं। और दुनिया की कोई भी संख्या हो, या तो वो परिमेय होगी या तो वो अपरिमेय होगी। दुनिया की कोई भी संख्या या तो वो रैशनल होगी, या तो वो रैशनल होगी, या वो इरेशनल होगी। तो जो रैशनल और इरेशनल से मिलके बने उसे हम क्या कहते हैं, वास्तविक संख्या। तो हम कह सकते हैं कि दुनिया की कोई भी संख्या क्या होती है, वास्तविक संख्या होती है, क्योंकि दुनिया की कोई भी संख्याएं परिमेय और अपरिमेय से मिलके बनती हैं, और परिमेय और अपरिमेय मिलकर क्या बनाते हैं, वास्तविक संख्याएं बनाते हैं। तो जिन संख्याओं में परिमेय भी आ जाएं अपरिमेय भी आ जाएं तो वो कौन सी संख्याएं हो जाती हैं, वास्तविक संख्याएं हो जाती हैं, ठीक है।
एग्जाम्पल के लिए, एग्जाम्पल की जैसे कि आ गया एक बटे दो, ये अपना परिमेय आ गया, ठीक है। तीन बटे चार ये परिमेय आ गया, पाँच ये भी परिमेय है, माइनस दो। हाँ दोस्तों, ये माइनस जैसे कि यहाँ पर कह दिया माइनस तीन, ये कौन सी संख्या है दोस्तों? ये भी एक परिमेय संख्या है क्योंकि इसके नीचे कुछ नहीं, एक, और ऊपर हम माइनस प्लस वाली कोई भी चीज़ ले सकते हैं बस अंडर रूट को छोड़ के, ठीक है। तो ये माइनस थ्री भी एक अपरिमेय परिमेय संख्या है। तो और, और जैसे कि अब अपरिमेय का एग्जाम्पल ले लें, पाई ले लिया, under root two, under root three, under root five, तो ऐसे जो देखिए परिमेय भी आ गई, ठीक है, और ये अरे सॉरी अपरिमेय भी आ गई और ये परिमेय भी आ गई। तो जिनमें परिमेय और अपरिमेय आ जाएं वो कौन सी संख्या बन जाती है? वास्तविक संख्या बन जाती है, ठीक है। तो अभी कहाँ जा रहे हो? अभी तो दो संख्याएं हमारी रह गई, सम संख्या और विषम संख्या। सम संख्या क्या होती है और विषम संख्या क्या होती है? सम संख्या वो संख्या होती हैं जो दो से कट जाती हैं, विषम संख्याएं वे संख्याएं होती हैं जो दो से नहीं कटती। एग्जाम्पल समझ लीजिए और फिर घर जाइए। जैसे सम संख्या दो से कट जाए, जैसे कि दो है दो से कट जाता है, चार है, छः है, आठ है, और जिनके पीछे जीरो रहता है वो भी दो से कट जाती हैं। तो ऐसी संख्या हमारी कौन सी संख्या होती है? सम संख्या। जो संख्या दो से कट जाए, जो दो से विभाजित होती हैं, किसी भी संख्या के लास्ट में अगर इनमें से कुछ भी है, दो, चार, छः, आठ और जीरो, किसी भी संख्या के लास्ट में अगर दो, चार, छः, आठ और जीरो हैं तो वे संख्या दो से विभाजित होती हैं, ठीक है। तो वे संख्याएं कौन सी संख्याएं हैं? सम संख्या है। जिनके लास्ट में दो, चार, छः, आठ, जीरो में से कुछ भी है तो वो कौन सी संख्याएं हैं? सम संख्या। विषम संख्याएं जो दो से नहीं कटती, जो दो से नहीं कटती वो कौन सी संख्याएं होती हैं? विषम संख्याएं होती हैं, ठीक है। जैसे कि, जैसे कि ले लीजिए एक, एक दो से नहीं कटता, तीन भी दो से नहीं कटता, पाँच, सात, नौ, ठीक है, ग्यारह, तेरह, पंद्रह, जो भी संख्या दो से नहीं कटती, उन्नीस, सत्रह, तो ये कौन सी संख्या है हमारी? ये हमारी विषम संख्या है। जो संख्या दो से नहीं कटती वो कौन सी संख्या है? विषम संख्या। तो अब हुआ है हमारा पूरा टॉपिक, आप तो पहले ही जाने लगे थे। तो चलिए दोस्तों, आप नोटिफिकेशन ऑन रख लीजिए और हमारे वीडियो का इंतज़ार कीजिए। कल आपको शाम सात बजे या कहें तो सुबह ही डाल देंगे हम, बिल्कुल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए, आप कभी भी वीडियो आ सकता है। हम आपके लिए ला रहे हैं टेस्ट ऑफ प्राइम नंबर, अभाज्य संख्याओं की जांच करना कि 173 कौन सी संख्या है भाई, 324 कौन सी संख्या है, ऐसे ही बहुत सी संख्याओं का जांच करेंगे। तीन सौ अभाज्य संख्या है कि नहीं है, एक ना एक क्वेश्चन आता है। और दोस्तों बहुत आईएमपी एक कह सकते हैं टॉपिक भी है और जो कि आपको आना चाहिए कि दी गई संख्या अभाज्य संख्या है कि नहीं है। तो कल हम बहुत मस्त तरीके से, बिल्कुल बिंदास तरीके से ये टेस्ट सीखेंगे। चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।